आचार्य जी, आपत्ति उसी बात पर है कि ये घर वापसी जो हो रही है, जिस तरह से आ, सुल्ताना धर्म बदलकर सुरभि हो गई, आपत्ति उस बात पे खड़ी हो रही है, हिंदू राष्ट्र पे आपत्ति खड़ी हो रही है।
ना, आपत्ति की बात नहीं है यहाँ तो। देखिए, जब हमारे अपने सनातनी लोग जब जाकर के अन्य धर्मों में चले जाते रहे, लोग उनको बरगला करके, मैं एक बार कथा करने गया था छत्तीसगढ़, तो वहाँ मुझे लोगों ने बताया कि हिंदुओं को कुछ लोग ले जाते हैं और उनको मीठी गोली खिला करके कहते हैं कि बोलो जय श्री राम, मीठी गोली खवाया, उसके बच्चे की बुखार उतरी क्या? बोला एक वापसी हो गई तो पेट में दर्द शुरू हो गया।
जी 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 मैं आ, सीधा रुख करता हूं, मेरे साथ मौलाना शरीफ काला साहब है, आगरा आ, मस्जिद के प्रबंधक है। अभिनंदन है सर आपका। और मेरा बड़ा मूल सवाल है, अगर धर्म की सबको अपनी आज़ादी है तो इस देश का आर्टिकल 25, जिस अनुच्छेद 25 की मैं दुहाई दे रहा हूं, वो यही कहता है कि सबको आज़ादी है, तो इस पर पहरा डालना क्यों? क्या घर वापसी का डर है?
दे,
सुल्ताना का सुरभि बनने का डर है?
देखिए, इस्लाम मजहब वो मजहब है जो किसी भी धर्म को बुरा नहीं कहता और सब अपने धर्म के मुताबिक अपना अपना काम कर रहे हैं। किस इस्लाम मजहब को कोई परहेज नहीं है इसके अंदर। लेकिन जो लोग मुसलमान की ना समझ लड़कियों को, ना समझ औरतों को बलगलाकर और कहते हैं कि हमने अपने धर्म में उसको ले लिया, वो कोई समझदारी की बात नहीं है। ये वो लोग, वो महिलाएं होती हैं, वो लेडीज होती हैं जिनकी कोई सरपरस्ती नहीं होती है और ये गलत हाथों में खेल कर उन्हीं के जो है धर्म की बात करने लगती हैं।
नहीं, वो वो महिला बोल रही है कि इधर भाई बहन में शादी नहीं होती, इधर औरतों पर अत्याचार नहीं होता, इस पे तीन तलाक नहीं होता। सुल्ताना कह रही है जो अब सुरभि हो गई है, ये बाइट हमने सुनी। और जो 250 परिवार, 250 से लोग अपना धर्म परिवर्तन कर रहे हैं, ईसाई थे वो अभी अब घर वापसी कर रहे हैं,
क्या क्या सुल्ताना की शादी हो क्या सुल्ताना की शादी हो चुकी है? नहीं, मैं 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 ये पूछना चाहता हूँ, क्या सुल्ताना की शादी हो गई थी तो उसको तीन तलाक मिला
लेकिन वो अपने आसपास देख रही होगी, वो अपने आसपास देख रही होगी, ये अपने आसपास देख रही होगी मौलाना साहब।
है? तो आसपास पहले तो पहले पहले इंसान को खुद अपने ऊपर प्रैक्टिकल करना चाहिए, उसके बाद तो अमल लगानी चाहिए।
मतलब पहले वो अपना नुकसान पहुंचा ले और फिर आप कह रहे हैं कि
और रही शादी,
आप कह रहे हैं पहले उसको तीन तलाक मिल जाता और फिर वो करती तो बेहतर लगता।
शादी वाली बात रही तो हमारे प्यारे महबूब,
पहले इंसान को अपने ऊपर प्रैक्टिकल करना चाहिए।
नहीं नहीं नहीं, वो पहले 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 अपने परिवार में देखती या खुद अपने ऊपर जो है उसका नाम क्या है, परेशानी उठाती, उसके बाद धर्म परिवर्तन करती।
जी जी
भाई उसको क्या मालूम कि तीन तलाक में जो है परेशानी होती है और तीन तलाक क्यों आदमी देता है, उसमें औरत की भी गलती होती है।
जी जी मैं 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 जी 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 मैं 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 अनिरुद्ध आचार्य जी, इस बात का क्या जवाब है कि अपने ऊपर प्रैक्टिकल करे और फिर उसके बाद वो राय रखे, नहीं तो उसको राय रखने का इंतजार आ, का की इजाजत नहीं हो सकती।
ये नहीं कि आदमी अपनी मर्जी से अपनी वाइफ को तलाक दे देगा, अपनी मर्जी से कोई आदमी भाई
भाई हमारे सनातन संस्कृति में हमारे धर्म ने हमें जोड़ना सिखाया है, हमें तोड़ना सिखाया ही नहीं।
भाई बिना बिना सोचे समझे, बिना परेशानी
हमारे यहाँ रिश्ते बनते हैं ना तो सदा के लिए बनते हैं।
नहीं, ये ये तो इस्लाम ये तो इस्लाम मजहब बताता है,
एक बार किसी से रिश्ता हो जाए, पत्नी हो
नहीं, एक एक सेकंड
ये तो हमारा
जाए, पति हो
मौलाना साहब, मौलाना
इस्लाम
जाए, तो सात
साहब,
मजहब बताता है,
जन्म की बात कही जाती है।
मौलाना साहब शांत हो जाइए ना, आपको शांति से सुना।
ये हमारा इस्लाम मजहब बताता है कि मोहब्बत से रहिएगा, प्यार से रहिएगा।
नहीं, एक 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 करके ना, इसमें इसमें।
ये इस्लाम मजहब ने ये नहीं कहा कि तोड़ पैदा हो।